बच्चों, आज हम Hindi Grammar व्याकरण लेसन वन भाषा यानी लैंग्वेज हम सीखेंगे। भाषा किसे कहते हैं या भाषा क्या है, भाषा का क्या अर्थ है। भाषा संस्कृत की भाष धातु से बना है। भाष का अर्थ होता है बोलना। इस प्रकार से जो वाणी से व्यक्त हो वही भाषा है। जैसे एक दोस्त जिसका नाम निशा है और एक है उषा, दोनों दोस्त हैं और दोनों आपस में बात कर रही हैं। कहती हैं कि क्या तुम मेरे साथ दिल्ली चलोगी? तो निशा कहती है अपनी दोस्त से, हाँ मैं तुम्हारे साथ दिल्ली अवश्य चलूँगी, वहाँ मुझे कुछ देखना है, जैसे वहाँ मुझे कुतुब मीनार देखना है। तो ये जो आपस में बातचीत होती है, ये दोनों अपने मन के भाव या विचारों को प्रकट करते हैं। प्रकट करने के लिए ही जो साधन का, जो साधन विशेष का प्रयोग किया गया है उसे ही हम भाषा कहते हैं। जैसे जिस साधन के द्वारा मनुष्य अपने मन के भाव या विचारों को दूसरे के सामने प्रकट कर सकता है तथा दूसरे के भाव और विचारों को समझ सकता है, उसे ही हम भाषा कहते हैं। अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, भाषा के कितने रूप होते हैं? तो भाषा के दो रूप होते हैं। नंबर एक मौखिक भाषा, नंबर दो लिखित भाषा। मौखिक भाषा यानी ओरल लैंग्वेज क्या है, मौखिक भाषा किसे कहते हैं? जो भाषा मुख से बोली व कान से सुनी जाती है वही मौखिक भाषा कहलाती है। मतलब मुख से बोली व कानों से या मुंह से बोली या कानों से सुनी जाती है वही हमारी मौखिक भाषा कहलाती है। जैसे बातचीत करना, आपस में कोई एक दूसरे से बातचीत कर रहा है, वाद विवाद, भाषण देना, स्पीच देना आदि, ये हमारी मौखिक भाषा है। लिखित यानी रिटन लैंग्वेज किसे कहते हैं? जब हम अपने मन के भाव और विचारों को लिखकर एक दूसरे के सामने प्रकट करें या समक्ष प्रकट करें तो इसे हम लिखित भाषा कहते हैं। जैसे किसी ने अपने रिलेशन में या रिश्तेदार को या अपने माता पिता भाई बहन को पत्र लिखता है या समाचार पत्र जो है उसको पढ़ता है या पत्रिका है, उपन्यास है, पुस्तक है आदि, ये सब हमारी लिखित भाषा है। तो हमने सीखा मौखिक भाषा क्या है, लिखित भाषा क्या है। मौखिक भाषा जो हम अपने मुंह से बोलते हैं, कानों से सुनते हैं, वही हमारी मौखिक भाषा है। लिखित भाषा क्या है, जिसे लिखित भाषा वह भाषा है जिसे हम अपने मन के भाव और विचारों को लिखकर एक दूसरे के सामने प्रकट करें, वही हमारी लिखित भाषा है। अब हम आएंगे अगले क्वेश्चन, बोली।
डिलेक्ट किसे कहते हैं? किसी देश की सीमित भाग में बोली जाने वाली भाषा को अवधी बोली कहते, सॉरी, किसी देश के सीमित भाग में बोली जाने वाली भाषा को बोली कहते हैं, जैसे अवधी, खड़ी बोली, भोजपुरी आदि। ये कई बोलियाँ हैं जिनका प्रयोग भारत देश के विभिन्न भागों में किया जाता है। अब हम जानेंगे सिक्स क्वेश्चन नंबर, भारत के संविधान में कितनी भाषाएँ मान्यता प्राप्त है? मतलब हमारे देश के संविधान जो है भारत देश का, उसमें कैसे कितनी ऐसी भाषाएँ हैं जिसको संविधान ने मान्यता दी है। तो भारत के संविधान में बाईस भाषाओं को मान्यता प्राप्त है। मतलब संविधान ने बाईस भाषाएँ ऐसी हैं जिसको मान्यता दी है, जैसे सिंधी, कन्नड़, हिंदी, गुजराती, डोगरी, बोडो, बंगला, असमिया, संथाली, संस्कृत, उर्दू, तेलुगु, तमिल, पंजाबी, उड़िया, मणिपुरी, मलयालम, कोंकणी, कश्मीरी, मैथिली, नेपाली, मराठी। ये सब भाषाओं का संविधान में हमारे उल्लेख है और संविधान ने इन बाईस भाषाओं को मान्यता दी है। अब हम अगले क्वेश्चन देखेंगे, लिपि यानी स्क्रिप्ट किसे कहते हैं? तो भाषा के लिखने की विधि या तरीके को लिपि कहते हैं। मतलब कोई भी भाषा है उसको हम कैसे लिखें, उसकी क्या विधि है, उसके तरीके क्या हैं, उसी को हम लिपि कहते हैं। अलग-अलग भाषा की अपनी अलग-अलग लिपियाँ होती हैं। मतलब जितनी लैंग्वेज है, जिस देश की भी हो, जितनी लैंग्वेज है उसकी अलग-अलग लिपियाँ होती हैं। जैसे इधर आप देखिए भाषा, यह है उनकी लिपियाँ। जैसे संस्कृत भाषा है एक हमारी और उसकी लिपि देवनागरी है, देवनागरी लिपि में वो लिखा जाता है। हिंदी को भी देवनागरी लिपि में, अंग्रेजी को रोमन लिपि, मराठी को देवनागरी लिपि, पंजाबी को गुरुमुख लिपि, उर्दू को फारसी लिपि, गुजराती को देवनागरी लिपि। बच्चों, आज हम लगभग सेवन क्वेश्चन को सीखा है। मतलब हमारी भाषा क्या है और लिपि क्या है, कितनी भाषाओं को मान्यता प्राप्त की दी है, बोली क्या है। तो और अब हम अगली नेक्स्ट वीडियो सीखेंगे कि व्याकरण क्या है, उसके कितने अंग हैं, तो उसके बारे में सीखेंगे। और ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक करें। Thanks for watching.